स्मार्टफोन की दुनिया में कॉम्पिटेशन तो चलता ही रहता है। सालों से एपल का आइफोन राजा बना हुआ है। ये अपने स्लीक डिजाइन और जबरदस्त परफॉर्मंस के लिए जाना जाता है। लेकिन अब एक नया चैलेंजर आ गया है। टेसला पी आइफोन ये फोन गेम चेंजर साबित हो सकता है। ये एक ऐसी कंपनी से है जो बाउंडरीज को पुश करने के लिए जानी जाती है। इस कंपारिजन में हम दोनों फोन्स को डीपली अनलाईज करेंगे। देखेंगे कि इन में क्या खास है। उनकी स्ट्रेंग्ट्स और वीक्नेस पर भी नजर डालेंगे। अन्त तक आपको अंदाजा हो जाएगा कि आपके लिए कौन सा फोन सही रहेगा। तो शुरू करते हैं ये बैटल। आइफोन को देखते ही पहचाना जा सकता है। इसका एक स्लीक डिजाइन है जिसे एपल ने सालों से निखा रहा है। मेटीरियल्स प्रीमियम है। बिल्ड क्वालिटी लाजवाब है। ये एक ऐसा फोन है जो दिखने में जितना अच्छा है उतना ही अच्छा फील भी होता है। दूसरी तरफ टेसला पी आई बिलकुल अलग है। ये फ्यूचरिस्टिक डिजाइन के साथ आता है। सोचो शाप लाइन्स और बोल्ड अंगल्स। ये साफ है कि टेसला एक स्टेट्मेंट बनाना चाहता है। कहा जा रहा है कि पाई फोन एक स्पेशल एलोई से बना है। ये एलोई टेसला की गाड़ियों में यूज होता है। इससे ये बहुत ज्यादा डियूरिबल बन सकता है। दोनों फोन्स का अपना अलग एस्थेटिक अपील है। चुनाव असल में आपकी पसंद पर निर्भर करता है। आपको क्लासिक एलेगंस पसंद है या फ्यूचुरिस्टिक बोल्डनेस। आइफोन और पी आइफोन दोनों ही फावर हाउसे हैं। एपल के A-Series चिप्स अपने जबरदस्थ परफॉर्मंस के लिए जाने जाते हैं। आप जो भी काम करते हैं ये उसे आसानी से हैंडल कर लेते हैं। सुनने में आया है कि पी आइफोन में टेसला डिजाइन सिलिकॉन होगा। ये गेम चेंजर हो सकता है। बैटरी टेक्नोलोजी में टेसला की एक्सपर्टीज ये आइफोन में भी देखने को मिल सकती है। हम इंक्रेड़बल बैटरी लाइफ देख सकते हैं। दोनों फोन्स में 5G कनेक्टिविटी होने की उम्मीद है। इससे ब्लेजिंग पास्ट डाउनलोड और अफ्लोड स्पीज मिलेंगी। आप चाहे कोई भी फोन चुने, आपको एक स्मूध और रिस्पॉंसिव एक्सपीरियंस मिलेगा। सेक्शन 4. यूजर एक्सपीरियंस आइफोन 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 पर चलता है। iOS अपनी सिंप्लिसिटी और इस्तेमाल में आसानी के लिए जाना जाता है। ये बहुत ही intuitive operating system है। अगर आपने पहले कभी smartphone यूज नहीं किया है, तब भी आप iPhone लेकर तुरंत यूज करना शुरू कर सकते हैं। दूसरी ओर, कहा जा रहा है कि पाइफोन एकदम नए operating system पर चलेगा। ये operating system खास तोर पर पी iPhone के लिए बनाया गया है। ये exciting हो सकता है। ये थोड़ा risky भी हो सकता है। नया operating system यानि नया सीखना। इसका मतलब ये भी है कि launch के समय ज्यादा apps अवेलिबल नहीं हो सकते हैं। हालांकि अगर Tesla वाकई में एक innovative और user friendly OS दे पाता है, तो ये P.I. phone का एक major selling point हो सकता है। अपल का ecosystem उसकी सबसे बड़ी टाकत है। iPhone, iPad, Mac, Apple Watch और AirPods ये सब एक साथ seamlessly काम करते हैं। इससे एक truly connected experience मिलता है। Tesla अपने electric vehicles और energy products के ecosystem के लिए जाना जाता है। ये देखना बाकी है कि P.I. phone इस ecosystem में कैसे integrate होगा। हालांकि अगर Tesla ऐसा ही seamless experience दे पाता है, तो ये उन customers के लिए एक बड़ा attraction हो सकता है, जो पहले से ही Tesla ecosystem का हिस्सा है। जरा सोचिए, एक ऐसी दुनिया के बारे में जहां आपका P.I. phone आपकी Tesla को control कर सकता है, आपके power wall को monitor कर सकता है, और यहां तक कि आपके घर को पहले से गरम भी कर सकता है। संभावनाएं बहुत दिल्चस्प हैं। Section 6, the verdict, innovation versus refinement Tesla, P.I. phone और Apple iPhone, smartphone design के दो अलग-अलग approaches को represent करते हैं। iPhone एक refined और polished product है। यह एक familiar और reliable experience देता है। P.E. phone एक bold और ambitious device है। यह अपने unique design और features के साथ industry में तहलका मचाना चाहता है। आपके लिए सबसे अच्छा phone कौन सा है, यह आपकी जरूरतों और पसंद पर निर्भर करेगा। अगर आप एक proven track record और seamless user experience चाहते हैं, तो iPhone एक safe bet है। अगर आप कुछ वाकई innovative और groundbreaking चाहते हैं, तो P.I. phone आपके लिए बहतर हो सकता है। कारण चाहे जो भी हो, smartphones का future बहुत ही exciting लग रहा है। कि खूअ है, फिस्की साथ कॉचा है। है जो झापके मांगर मां सकता है।